हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी स्टूडेंट। मैंने आपके सामने Function Of Several Variable पे लिमिट, कंटिन्यूटी ये सब मैं बता चुका हूं, प्लस पार्शियल डेरिवेटिव। तो ये जो आई टैब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं, प्लस रियल एनालिसिस पे भी मैं काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ, तो वो भी आप आई टैब पे जाके देख सकते हैं। सुन, आज मैं आपके सामने पढ़ाऊंगा differentiability of function of two variable, कैसे हम यहाँ पे पता करते हैं कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है कि नहीं है टू वेरिएबल में, तो वो आज मैं आपके सामने बताने वाला हूँ। तो सुन देखिए, यहाँ पे Function Of Two Variable के अंदर differentiability का जो फार्मूला होता है वही होता है, let f x y is said to be differentiable at a b if there exist a two constant alpha and beta such that limit h k tends to 0 0 f a plus h comma b plus k minus f a b minus alpha h minus beta k upon root of a h square plus k square की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। अगर इसकी वैल्यू जीरो आ रही है तो ये फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा। जहां पर अल्फा की जो वैल्यू होती है वो partial derivative with respect to x at a b होता है, जहां पर इसकी value f a plus h comma b minus f a b upon h, मतलब यहाँ पे एक्स के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव है तो a plus h to a जा रहा, मतलब ए, ए, एक्स वाले में चेंज हो रहा है, वाई वाला एज इट इज है। अगर हम वाई, ये जो बीटा होता है ये वाई के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव होता है, मतलब f a comma b k minus f a b upon k, ये बी में मतलब चेंज हो रहा, वाई में चेंज हो रहा, वेयर के टेंड्स टू जीरो। तो हम ये अल्फा बीटा निकालेंगे, ये अल्फा बीटा की वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे, फिर जो भी पॉइंट हमें दे रखा उस पॉइंट पर इस लिमिट चेक करेंगे। अगर इसकी लिमिट जीरो आ रही है तो यहाँ पे ये क्या होता है, डिफरेंशिएबल होता है, राइट, उस पॉइंट पर। तो सुन वही हम यहाँ चेक करेंगे। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूंगा। फॉर एग्जाम्पल हमें ये दे रखा है f x y x y upon root x square plus y square, और आपको पता लगाना है कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है एट जीरो कोमा जीरो। तो सबसे पहले हम अल्फा निकालेंगे। अल्फा होता है derivative with respect to x, partial derivative with respect to x at zero zero, right. तो जीरो जीरो तो यहाँ पे एक्स के रेस्पेक्ट में तो zero plus h comma zero minus zero zero upon h होगा। इसमें जीरो प्लस एच है तो यहाँ पे ये एच आ जाएगा, तो इसमें जहाँ पर भी एक्स है वहाँ एच और जहाँ वाई है वहाँ जीरो, तो अल्टीमेटली ये जीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू जीरो ही आएगी। नाउ हम बीटा निकालेंगे, that is partial derivative with respect to y, इसको हम बोलते हैं पार्शियल डेरिवेटिव, है ना, इसकी वैल्यू होती है partial derivative with respect to y, right. तो ये होता है zero comma zero plus h minus f zero zero upon k, तो इसमें जीरो एक्स की जगह जीरो और वाई की जगह के रखेंगे तो भी ये जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे भी इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। अब हमारे पास अल्फा और बीटा जीरो जीरो आ गया। अब हम ये अल्फा और बीटा की वैल्यू इस फार्मूले में रखेंगे, यहाँ पे हमारे पास ये फार्मूला होता है, इस फार्मूले में ये वैल्यू रखते हैं, तो limit h k tends to zero zero f h k minus zero zero minus alpha h minus beta k upon root of h square plus K square. देखो वहाँ पे हमारे पास ए और बी था तो हम a plus h comma b plus k पर ए बी हमारे पास जीरो जीरो, क्योंकि जीरो जीरो पे चेक कर रहे हैं ना, तो वो जीरो जीरो रख देंगे, राइट। अब सुनिए अल्फा और बीटा, इसकी वैल्यू तो हमारे पास जीरो आ चुकी है तो ये तो जीरो हो जाएगा, और एफ एच के, तो इसमें हमारे पास जो फार्मूला था एफ एक्स वाई वो हमारे पास क्या था, तो वो हमारे पास यहाँ पे था x y upon root of x square plus y square था। तो एच के, तो सुनिए यहाँ पे एच और k upon root of h square plus k square upon root of h square plus k square already आ रहा है, तो ये रूट और ये रूट हट जाएगा, तो ये क्योंकि वन उल्टा होकर जाएगा तो h square plus k square हो जाएगा। और हम यहाँ पे इसकी लिमिट चेक करते हैं, तो जब भी जीरो जीरो पे लिमिट चेक करते हैं तो y is equal to m x रखते हैं, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, k is equal to m h रख लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, k is equal to m h रखेंगे, तो k is equal to m h रखेंगे, तो जहाँ पर भी k वहाँ एम एच रखेंगे, तो सुनिए यहाँ पे एच अल्टीमेट रखने के बाद यहाँ पे एम स्क्वायर एच स्क्वायर आएगा और एच स्क्वायर कॉमन होगा, तो ये एच स्क्वायर से एच स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे इसकी आएगी और इसकी लिमिट एम पे डिपेंड कर रही है, और जब भी एम पे डिपेंड इसकी लिमिट करती है तो लिमिट डज not exist होती है, और अगर ये वैल्यू जीरो नहीं आ रहा, अल्टीमेटली इसकी वैल्यू जीरो होनी चाहिए, पर ये तो एम पे डिपेंड कर रही है, it means ये फंक्शन जो होगा ये डिफरेंशिएबल जीरो जीरो पे नहीं होगा। इसमें मैं बताना चाहता हूँ कि limit of function of two variable मैंने पढ़ा चुका हूँ, तो आई पे जाके आप देख लीजिए ताकि आपको ये कंसेप्ट बहुत इजीली समझ में आए। इसमें एक एग्जांपल और देता हूँ जिससे आपको चीज़ें क्लियर होगी। तो हमारे पास एक और क्वेश्चन दे रखा है, f x y x square sine one by x plus y square sine one by y, x y where not equal to zero and zero पे इसकी वैल्यू जीरो आ रही है। आपको चेक करना है कि जीरो जीरो पे डिफरेंशिएबल है या नहीं है। तो इसमें सबसे पहले हम अल्फा एंड बीटा की वैल्यू निकालेंगे। अल्फा हमारे पास जीरो जीरो पर चेक कर रहे हैं, तो इसमें यहाँ पे आएगा h zero minus zero zero upon h, है ना। तो इसमें एच और जीरो, तो जहाँ पर वाई है वहाँ जीरो रखेंगे, तो इसमें वाई की जगह जीरो रखने पर ये तो जीरो हो जाएगा और ये हो जाएगा h square sine one by h, है ना, और ये जीरो तो अल्टीमेटली जीरो जीरो हो जाएगा अपॉन एच। इसमें एक एच से एक एच कैंसिल करेंगे और limit h tends to zero रखने पर इसकी वैल्यू हमारे पास जीरो आ रही है। इसी टाइप से हम इसका हम पार्शियल डेरिवेटिव चेक करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई, है ना, और ये हमारे पास था partial derivative with respect to x था, राइट। तो इसमें ये वैल्यू हम निकाल के चेक करते हैं, तो जीरो कोमा के रखना है, राइट। तो हमारे पास यहाँ पे एक्स की जगह जीरो, तो ये तो जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे रखेंगे तो यहाँ तो है ही नहीं, तो हमारे पास ये आ जाएगा k square sine one by k upon k हो जाएगा, और जीरो जीरो पे तो जीरो हो रहा है, और यहाँ आएगा limit k tends to zero, तो सुनिए जीरो से जीरो, तो हमारे पास ये वैल्यू भी जीरो हो गई। तो सुनिए हमारे पास अल्फा और बीटा तो क्या आ गया, जीरो आ गया, राइट। अब अल्फा बीटा जीरो आ गया तो हमारे पास हम जानते हैं इसका फार्मूला ये होता है, है ना, जीरो जीरो पे, राइट। अल्टीमेटली हमारा फार्मूला तो ये होता है, क्लियर है, फार्मूला तो ये होता है हमारे पास, है ना, इसमें फार्मूला ये होता है हमारे पास, है ना, A b a plus h comma b plus k, पर ए और बी हमारे पास जीरो है तो ये एच के हो जाएगा, ये जीरो जीरो हो जाएगा, राइट, है ना, ये याद रखने की जरूरत है, क्लियर है, क्योंकि हम अब जीरो जीरो पे चेक कर रहे हैं ना, तो ये याद रखने की जरूरत है ना। तो यही हम बात कर रहे थे, है ना। तो अल्फा बीटा जीरो आ गया।
तो ये दोनों तो जीरो हो जाएगा। Then ये h k minus f zero zero upon root of h square plus k square. Student h और के हमारे पास जो फार्मूला था, फार्मूला मतलब एफ एक्स वाई जो हमारे पास क्वेश्चन दे रखा था स्टूडेंट वो क्या दे रखा था, तो एफ एक्स वाई जो था हमारे पास वो था x square sine one by x plus y square sine one by y था, है ना। तो ये हम क्या करेंगे स्टूडेंट, जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पर एच रखेंगे तो h square sine one by h और k square sine one by k, ये हमारे पास ये आ जाएगा। जीरो जीरो पे तो जीरो हो जाएगा, under root of h square plus k square आ जाएगा, राइट। अगेन हम y k is equal to m h रखेंगे, है ना। एक्चुअली हम y is equal to m x रखते हैं ना, पर सुनिए यहाँ पे वाई की जगह हम के ले रहे हैं और एक्स की जगह हम एच ले रहे हैं, तो ये रखेंगे, राइट। ये वैल्यू उठा के रखेंगे और चेक करेंगे कि इस पाथ पर इसकी लिमिट की वैल्यू क्या आ रही है, राइट। और जीरो जीरो पर हम हमेशा यही चेक करते हैं, राइट। तो ये वैल्यू रखेंगे तो सुनिए यहाँ पे एच स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो एक एच स्क्वायर कॉमन आएगा और नीचे एच, तो एक ऊपर एच बच जाएगा और उस एच बचने की वजह से, इस एच की बचने की वजह से ये एच टेंड्स टू जीरो पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। मतलब इसकी लिमिट जीरो आ रही है, मतलब ये जीरो जीरो पे क्या हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत ईजीली हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि फंक्शन डिफरेंशिएबल है या नहीं है। तो इसमें मैंने जो पढ़ा है वो आपको बहुत अच्छा समझ में आया होगा। और फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल पे, लाइक सेवरल वेरिएबल पे मैंने लिमिट, कंटिन्यूटी और ये differentiability पढ़ा दिया, तो यहाँ पे आई टैब है, यहाँ पे जाके मेरी वीडियोस आप देख सकते हैं, प्लस लास्ट में मेरी प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं। प्लस मेरा जो नया वाला चैनल है उस पर मैं शॉर्ट ट्रिक्स बहुत अच्छी अच्छी अपलोड कर रहा हूँ, तो वो भी यहाँ प्लेलिस्ट है आप देख लीजिए। सुनिए मेरा नया चैनल जिस पर भी मैं शॉर्ट ट्रिक्स अपलोड कर रहा हूँ, और ये मेरा पुराना चैनल जहाँ पर आप हायर मैथ्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that कि आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.